नमस्कार दोस्तों आज हम बात करेंगे डाल के बारें क्यूं डाल हमारे आहार के लिए बहुत ही जरूरी है सदियों से शाकाहरी भोजन में डाल प्रमुक्स त्रोथ है प्रोटीन का हमें यह तो मानूम है कि उसमें प्रोटीन की मातरा बहुत अच्छी है पर आप क्या जानते हैं डाल में फाइबर भी बहुत होता है साती साथ उसमें होते हैं कई तरह के विटामिन और मिंडरल्स जो कि हमारे बॉडी का पोशन करते हैं शरीर का पोशन करते हैं तो डाल जो है अगर आप भिगो के खाएंगे या उसे उबाल के खाते हैं तो उसके पाचन में हमें आसानी होती है डाल में जो आपका फाइबर होता है दोस्तों, ये फाइबर आपको पेट साफ करने में भी मदद करता है, वजन घटाने में मदद करता है और साथी साथ कई तरों की कैंसर से, कई तरों की अन्य बिमारियों से आपका बचाव करता है जो विश्वा में ब्लू जोन्स बोले जाते हैं, यानि कि वो जगाएं जिदर आम जो हमारी लाइफ एक्सपेक्टेंसी है, वो नब्बे के उपर है वो जगाहों में कई न कई तरीके का डाल का सेवन या लेग्यूम्स का सेवन बहुत महत्वद या जाता है डाल से एक चीज कई लोगों को जरूर होती है कि पेट में गैस होती है या पेट में दरद होता है उसका पाचन वो करनी पाते है तो उसके लिए दो-तीन चीजे मैं कहना चाहूंगा एक तो डाल का जो सेवन है वो आप धीरे-धीरे छोटी मात्रा में करना चालो कीजे जैसे आप आदा कटोरी ले सकते हैं उसको फिर धीरे-धीरे बढ़ाकर एक या डेड़ कटोरी पेरा पाईए दूसरी चीज जैसे आपकी आतरियों को डाल की पचाने की आदत हो जाएगी वैसे आपको जो ग्यास है या पेट डरद होता है या दिक्कते होती है वो डाल से कम हो जाएगी तो दोस्तों आपको अगर तंदरुस रहना है तो रोज डाल का सेवन करना है धन्यवाद झाल झाल